भरवा शिम्ला मिर्च आलू की ये जो रेसिपी है एक बार जो आपने बना ली तो बार-बार बनाने का मन करेगा स्टफ शिम्ला मिर्च आलू की ये रेसिपी जो है एक बार बनाएं और तीन-चार दिन तक आप इसे फ्रिज में स्टोर रख सकते हैं इसे पराठे, फुलके या किसी भी तरीके से खाएं बहुत ही tasty लगती है सारी tips and tricks के साथ मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगी कैसे शिम्ला मेंच आलू को सई तरीके से बनाना है तो इसलिए इस वीडियो के end तक बने रहें तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले मैंने आलू को boil कर लिया है ये तीन बड़े size के आलू है इससे छील लेंगे छीलने के बाद आपको क्या करना है greater की मदद से grate करना है या फिर हाथ से अच्छे से इसे fold लेना है ध्यान रखिएगा मोटे गुटले नी रहने चाहिए क्योंकि जो stuffing है वो हमें बिलकुल ऐसी चाहिए कि मूँ में घुल जाए और ये इसलिए भी important है ताकि मसाले अच्छे से रम जाएं इसमें अब तीन medium size शिम्ला मिच लेनी है इसको अच्छे से दो लेना है फिर इसको बीच में से cut करना है cut करने के बाद जितने भी ये बीच दिख रहे हैं इनको scoop out करना है ताकि एक hole सा बन जाए जिसके अंदर हम आलू की filling कर सकें ये scoop out ध्यान से कीजिएगा hole नहीं होना चाहिए नहीं तो filling निकल सकती है ऐसे ही बाकी सारी शिम्ला मिच को भी ready कर लेना है त्यार गी गई शिम्ला मिच को अंदर से oil से grease करना है ये grease क्यों कर रहे हैं यहाँ पर एक बहुत important tip है हम क्या करेंगे नमक का हाथ लेंगे और इस पर पूरे पर नमक लगाएंगे इससे शिम्ला मिच फिकी फिकी नहीं लगेगी अब त्यार करते हैं stuffing उसके लिए पैल लेंगे उसमें आक करेंगे एक टीस्पून घी flame को low to medium रखना है साथी साथ इसमें डालना है चुटकी बर हिंग आदा टीस्पून जीरा चटपटे पन के लिए दो बारी चौप की हुई हरी मिर्च medium flame पर saute करेंगे आदा टीस्पून हल्दी बड़ी ऐसे कलर के लिए और साथ के साथ ही एंटिसेप्टिक होती है जो अब हमने आलू फोड़े थे हाथ से mash किये थे उससे इसमें डाल देंगे और low to medium flame पर इसको saute करेंगे धाई टीस्पून मैंने धनिया पाउडर डालाएं यहां पर अच्छे से mix कर लेंगे ताकि आलू में हमारे सारे जो मसालों के फ्लेवर हैं वो incorporate हो जाएं और साथ के साथ आलू अच्छे से पक जाएं खट्टे पन के लिए मैं यहां डाल रहूँ एक टीस्पून अमचुर पाउडर नमक स्वादनुसार थोड़ा सा नमक ना इस रेसिपी में ज्यादा डलता है क्योंकि आलू भी फीके होते हैं और शिम्ला मेंच भी आदा टीस्पून गरम मसाला मैं यहां अट कर रही हूँ बड़ी आसी खुश्बू अ फ्लेवर के लिए साथ के साथ एक टीस्पून करीब कस्तूरी में थी पांच से साथ मेंट लगेंगे इसे रोस्ट होने में तो मीडियम से लो फ्लेम पर इसे रोस्ट करना है जिसको ज फोड़ा ठंड़ा होने के बाद ना इससे जो शिम्ला मेच हमने स्कूप आउट करके रखी ती उसके अंदर फिल करेंगे इसके स्टफिंग ना इतनी यमी थी कि बनाते बनाते ही मैं बहुत सारी खा गई जो बची है ना उसे धंग से मैंने एक-एक शिम्ला मेच में अच् जीरा अब इस घी को ना हम पूरे पैन में अच्छे से फैला लेंगे ताकि कम से कम घी में हम इसे रोस कर सके अब एक-एक करके जो स्टफ शिम्ला मेच हमने रेडी की थी वो इसमें रखेंगे और उपर से मैं कुछ तिल लगा रही हूं एक ये तरीका है दूसा तरीका है कटोरी में सफेद तिल लेंगे और उसमें इसे डिप करेंगे अब तिल लगाने के बाद ये सारी शिम्ला मेच को हमें इसमें रखना है उसके बाद इसे ढख देना है लो फ्लेम पर इसे रोस करना है बीच-बीच में चेक करते जाना है सारी साइट से अच्छे से पके इसक को अलट पलट के रोस्ट करना है मैं इससे हाथ से पलट रही हूं आप चाहें तो फोक या नाइफ का भी इस्तिमाल कर सकते हैं बीच बीच में इसे अच्छे से पकाने के लिए इसे ढखना जरूरी है ताकि स्टीम से यह जल्दी पके जैसे कि आप देख सकते हैं शिम्ला में कर जो है कच्छा पन चला गया आप देख सकते हैं पूरी अच्छे से पक चुकी है यह फ्लेम ओफ कर दीजेगा इसे लगबग 15 से 20 मेर्ट लगे हैं लो टू मीडियम फ्लेम पर पकने में अब किस बात की दे रही है प्लेटिंग करिए और सर्फ करिए पराठो और फुल्क लूबगे झुल्क टनू लगे हैं टूबगे उकले ने लगे हैं लो कुल्क दोरक देख सगने की ब साथे ने प вниз इस ड्टेपर हैं